हो आप ईश्वर की कृपा से आप सब अपने अपने स्थानों पर कुशल मंगल होंगे। मैं लता शर्मा अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने जो है आप देख सकते हैं, ये मैं ये जो है पुरानी जो है सलवार है और इसमें आप सिल्वर टेप देखते पड़ी हुई है और गर्म है, लेकिन इसमें जो मैंने जो जेब लगानी है डेली यूज़ के लिए, जैसे छोटा फ़ोन कुछ भी रख सकते हैं, उसके लिए जो मैंने इसमें पॉकेट बनानी है तो किस तरह से बनानी है ध्यान से देखिएगा। इस तरह से हमने जो इसे डबल जो है इस तरह से हमने इसे रखा। यहाँ से आप देख सकते हैं आसन से आसन स्टिच किया हुआ है, ये प्लेट से जो बिल्कुल बराबर लिया हुआ हमने इसमें। और यहाँ पर जहाँ पर हमारी प्लेट्स जो है ख़त्म होती है वहाँ से हमने सीधा इस तरह से इसमें एक निशान लगाना है। इस तरह से निशान लगा दिया। अब हमने यहाँ से इस तरह से देखना है कि इसका जो मिड पॉइंट कहाँ पर है, तो आप देख सकते हैं इसका मिड पॉइंट यहाँ पर आ गया। अब यहाँ पर हमने जो है जितनी जेब आप चाहे उतनी जो है खुली बना सकते हैं। मैंने इसमें कम से कम जो तैयार है वह छः इंच बनानी है, तो मैं इसमें साढ़े पाँच इंच का जो है निशान लगाऊंगी इस तरह से। यहाँ से जो है जहाँ पर मेरा साढ़े पाँच इंच आ जाएगा वहाँ वहाँ तक जो मैं इस तरह से निशान लगा दूंगी, क्योंकि आधा छः इंच जो आधा इंच जो यहाँ से हल्का सा हल्का सा आधे से आधा इंच यहाँ यहाँ से सिलाई में आ जाएगा, वैसे ही इस साइड से भी। इसलिए मैंने आप देख सकते हैं पूरा साढ़े पाँच इंच जो है, ये देखिए पाँच इंच, इसमें पाँच इंच निशान लगाया हुआ है। आधा इंच मैं यहाँ से सिलाई में लूँगी और आधा इंच यहाँ से। अब हमने इसमें जो है कट मार देना है। किस तरह से मारना है, पहले हमने हल्का सा कट मारना है और इस तरह से ये हमने इसमें, आप देख सकते हैं इसमें होल हो चुका है। अब हमने जो है एक कोई भी कपड़ा ले सकते हैं आप इसके लिए, अगर आपके पास ऐसा भी नहीं है तो कुछ मिलता जुलता ले सकते हैं। ये कपड़ा लिया हुआ है मैंने और इसमें जो है कम से कम ये चौड़ाई में सात इंच है और लंबाई में जो है ये नौ इंच है। आप अपने मेजरमेंट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितनी आपको जेब चाहिए। अब हमने इसे किस तरह से स्टिच करना है ध्यान से देखिएगा। हमने सीधा ये साइड जो अंदर को लानी है तो हमने इस तरह से इसमें यहाँ से पहले ये देखिए ये भी सीधी साइड है और इसमें उल्टा कपड़ा लगाया हुआ है। पहले हमने यहाँ से सिलाई डालनी है इसमें आधा इंच एक्स्ट्रा यहाँ से और इसमें इस तरह से ये देखिए इस तरह से इसमें सिलाई डालनी है। ओके, आप देख सकते हैं ये देखिए एक होल जो निचली साइड का होल है उसके ऊपर से हमने इस तरह से इसमें सिलाई डालनी है।
आप देख सकते हैं मैंने इसमें और कलर का धागा लगाया ताकि आपको आसानी से दिखे। अब इसी तरह से हमने इसे भी पलटी मारना है और अब जो दूसरी सिलाई है वो किस तरह से मारनी है हमने इसमें, इस तरह से, ये देखिए ये हमारी सीधी साइड है, इस तरह से इनको रखकर कपड़े को, ये देखिए आप चाहे तो इस तरह से भी इसको फोल्ड कर सकते हैं। और यहाँ से हमने सिलाई, आप देख सकते हैं यहाँ पर आधा इंच एक्स्ट्रा लिया हुआ हमने यहाँ से, क्योंकि इसमें फिनिशिंग हमारी इसी तरह से आनी चाहिए। अब इसमें फिर जहाँ पर हमारी ये सिलाई ख़त्म हुई है वहाँ से हम इसे इस तरह से अटैच करेंगे, इससे वी के शेप का इस तरह से इसमें सिलाई डालेंगे। देखिए आप देख सकते हैं इसमें जो जहाँ पर यहाँ पर हमने इसमें फिनिशिंग की हुई है, यहाँ पर भी हमने इस तरह से इसमें वी का शेप देनी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए अगर आप यहाँ से पलटी मारकर भी देख सकते हैं, यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर पूरा वी का शेप का यहाँ पर इस तरह से इसमें यहाँ पर भी हमने वी के शेप का निशान लगाया हुआ। अब इसमें हल्का सा कट यहाँ पर लगाना है और हल्का सा कट यहाँ पर लगाना है। दोनों साइड कट मारने के बाद आप इस तरह से इसमें इसको फोल्ड करेंगे इस तरह से। ये देखिए इसमें जो फिनिशिंग, अब आप चाहे तो इसमें जो यहाँ से ऊपर से एक और सिलाई डालेंगे इस तरह से पिंक कलर की ही, तो इसमें एकदम जो है सही तरीके से ये जेब जो हमारी बैठ जाएगी। और सबसे पहले तो हम यहाँ पर इसमें जो है सिलाई डाल लेंगे। ये जो हमारा इस तरह से दोनों साइड से हम इसमें जो है पहले सिलाई डाल लेते हैं और उसके बाद जो हम यहाँ पर भी सिलाई डालेंगे, जिससे जो इसकी फिनिशिंग हमारी और भी अच्छी आ जाएगी। आप देख सकते हैं बड़ी इजी तरीके से हमारी जो जेब जो है प्रिपेयर हो चुकी है। हम इसमें जो ऊपर से मैं और कलर का धागा लगाती हूँ तो आपको आपको इससे जो और अच्छी इसकी फिनिशिंग दिखे, यहाँ से इसमें एक और सिलाई डालेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं बड़े ही इजी तरीके से जो हमारी जेब जो प्रिपेयर हो चुकी है। मैंने इसमें और कलर का धागा इसलिए लगाया ताकि आपको ईजिली तरीके से दिखे कि किस तरह से हमने बाहर से भी सिलाई डाली है। आप चाहे तो ये बाहर वाली सिलाई नहीं डाल सकते, इसमें अंदर से ही डाल सकते इस सिलाई को डबल सिलाई डालकर। और ये देखिए इस तरह से कितनी अच्छी जेब बन गई है हमारी और बहुत बड़ी जेब बनी हुई है। आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और आप भी पाँच मिनट में अगर आपका मन चाहे तो आप जो है सीली सिलाई Salwar Mein Jeb बना सकते हैं। Thank you.